गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में वर्धन वंश का राजनीतिक इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, वर्धन वंश के बारे में हम पहले भी काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं, तो आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिलें और आप एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। तो चलिए पढ़ते हैं वर्धन वंश का राजनीतिक इतिहास। गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद उत्तर भारत के राजवंशों में थानेश्वर का पुष्यभूति राजवंश सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं शक्तिशाली था। गुप्त वंश के बारे में भी हम पहले काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं, तो प्लेलिस्ट में गुप्त वंश को देखिएगा। इसी राजवंश को वर्धन वंश के नाम से इतिहास में जाना जाता है। गुप्त साम्राज्य का पतन 550 ईस्वी में हुआ था। उसी समय से वर्धन वंश का उदय हो जाता है। इस वंश में कई शासक हुए हैं जिनका विवरण निम्नलिखित है, देखिएगा। वर्धन वंश का जो प्रथम शासक है वो है प्रभाकरवर्धन। थानेश्वर के वर्धनों का क्रमबद्ध इतिहास प्रभाकरवर्धन के समय से मिलने लगता है। प्रभाकरवर्धन वर्धन वंश की स्वतंत्रता का जन्मदाता था। उसकी स्वतंत्र स्थिति का पता उसके द्वारा धारण की गई परमभट्टारक तथा महाराजाधिराज जैसी सम्मानपरक उपाधियां हैं। प्रभाकरवर्धन एक शक्तिशाली राजा था। उसकी उपलब्धियों का विवरण बाण के हर्षचरित में इस प्रकार मिलता है। वह हूण रूपी हरिण के लिए सिंह है, सिंधु देश के राजा के लिए ज्वर, गुर्जर को चैन से न सोने देने वाला, गंधराज रूपी मस्त हाथी के लिए जलता हुआ बुखार, लाट देश की चालाकी का अंत करने वाला, माल मालवा देश की लक्ष्मी रूपी लता को काट देने वाली कुठार के समान था। इस प्रकार वह प्रतापशील नामक एक अन्य नाम से भी जाना जाता था। पंजाब में हूणों के साथ भी प्रभाकरवर्धन का युद्ध हुआ था। हर्षचरित से पता चलता है कि उसने अपने पुत्र बड़े पुत्र राज्यवर्धन को हूणों से युद्ध करने के लिए उत्तरापथ भेजा था। यहाँ पर उत्तरापथ से तात्पर्य पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत के प्रदेशों से है, जिसमें गंधार, कंबोज, मद्र आदि सम्मिलित थे। हमने गुप्त काल में पढ़ा था कि स्कंदगुप्त के समय में हूणों का प्रथम आक्रमण हुआ था, जिसमें स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था। हूण स्कंदगुप्त से पराजित होने के बाद गंधार प्रदेश में जाकर बस गए थे। इसी को मल्लेच देश भी कहा गया है। यहीं से कालांतर में उन्होंने विभिन्न राजवंशों के समय में भारत पर आक्रमण किया था।
प्रभाकरवर्धन के समय में हूणों का आक्रमण पंजाब में हुआ था। उसने राज्यवर्धन को हूणों से युद्ध करने के लिए पंजाब में भेजा था तथा उसने हूणों को पराजित किया था। बाण ने हूणों के बाद सिंध तथा गांधार का अलग अलग विवरण दिया है, जिन्हें प्रभाकरवर्धन ने जीता था। सिंधु में कुषाणों का शासन था, गंधार में श्वेत हूणों का शासन था, जिन्हें एफ्थलाइट कहा गया है। गुर्जर से तात्पर्य गुर्जर देश के राजाओं से है। प्राचीन गुर्जर राज्य राजस्थान में था। हर्ष काल में गुजरात के भृगुकच्छ में गुर्जरों की एक शाखा निवास करती थी, जिसका शासक दद्द द्वितीय था। दद्द द्वितीय तथा प्रभाकरवर्धन के पूर्वजों में युद्ध हुआ था। बाणभट्ट लाट और मालवा के साथ भी प्रभाकरवर्धन की शत्रुता का उल्लेख करते हैं। लाट प्रदेश गुजरात, कोंकण, उत्तरी महाराष्ट्र तथा विदर्भ में फैला था और कलचुरी राजाओं के अधिकार में था। इस वंश के शंकरगण ने पश्चिमी मालवा स्थित उज्जैनी को बचाने का प्रयास किया तथा उसके इस कार्य में प्रभाकरवर्धन से सहायता मिली थी। मालवा से तात्पर्य पश्चिमी मालवा से है, जो पहले यशोधर्मन का राज्य था। पूर्वी मालवा का क्षेत्र पहले ही उत्तर गुप्तों के राज्य में था। यह प्रभाकरवर्धन का संरक्षित राज्य था। इस प्रकार प्रभाकरवर्धन ने अपने समकालीन विविध शक्तियों को नतमस्तक कर परमभट्टारक एवं महाराजाधिराज जैसी उपाधियाँ सार्थक कर दी। बंसखेड़ा तथा मधुबन लेखों के अनुसार प्रभाकरवर्धन का यश चारों समुद्रों को पार कर गया तथा अन्य राजा उसके प्रताप अथवा प्रेम के कारण उसके सामने नतमस्तक होते थे। प्रभाकरवर्धन की मृत्यु के समय उसके साम्राज्य में गंधार, सिंध, गुर्जर देश तथा मालवा शामिल थे और उसका विस्तार पश्चिम में सिंध से लेकर दक्षिण की ओर नर्मदा नदी तक था। उसका समकालीन मौखरी नरेश अवंती वर्मा भी एक अत्यंत शक्तिशाली नरेश था, किंतु कूटनीतिक कारणों से प्रभाकरवर्धन ने उसके साथ शत्रुता मोल नहीं ली। ठीक है, ये तो थे आपके प्रभाकरवर्धन। अब आते हैं राज्यवर्धन। राज्यवर्धन प्रभाकरवर्धन का पुत्र था। जब प्रभाकरवर्धन की मृत्यु हो गई तो राज्यवर्धन ने अपने पिता की मृत्यु से आहत होकर राज्य छोड़कर संन्यास ग्रहण कर लिया। उसने अपने भाई हर्ष से सिंहासन ग्रहण करने का आग्रह किया। हर्ष ने भी सिंहासन ग्रहण करने से मना कर दिया। जब राज्यवर्धन के संन्यास ग्रहण करने की तैयारी चल रही थी, तभी संवादक नामक अनुचर ने सूचित किया कि जिस दिन राजा की मृत्यु हुई उसी दिन मालवा के दुष्ट शासक ने महाराज ग्रहवर्मा की हत्या कर दी। राज्यश्री को कन्नौज के कारागार में डाल दिया गया है। इसके साथ ही यह भी पता चला है कि वह दुष्ट यहाँ की सेना को नेता विहीन जानकर देश पर भी आक्रमण करने की सोच रहा है।
यहाँ जिस ग्रहवर्मा का ज़िक्र हुआ वह ग्रहवर्मा मोखरी वंश का शासक था, जिसका विवाह प्रभाकरवर्धन की पुत्री राज्यश्री के साथ हुआ था। जब यह समाचार राज्यवर्धन ने सुना तो संन्यास की जगह उसने शस्त्र धारण कर लिए। उसने सिंहासन ग्रहण किया और हर्ष को संबोधित किया कि आज मैं मालवा राजवंश का विनाश करने जाता हूँ। इस उदंड शत्रु का दमन करना ही मेरे शोक को दूर करने का उपाय तथा मेरी तपस्या है। क्या मालवराज के हाथों मोखरियों का निरादर होगा? यह तो वैसे ही है जैसा अंधकार सूर्य का तिरस्कार करें अथवा हरिण सिंह का बाल खींचे। राज्यवर्धन ने शीघ्र ही दस हज़ार अश्वारोहियों की एक सेना तैयार की तथा अपने ममेरे भाई भंडी को साथ लेकर मालवराज को दंड देने के लिए चल पड़ा। हर्ष भी उसके साथ जाने के लिए तैयार हुआ, लेकिन राज्यवर्धन ने राज्य की सुरक्षा के लिए उसे राजधानी में ही रहने को कहा। यह मालवा का दुष्ट शासक देवगुप्त था। देवगुप्त ने कन्नौज पर आक्रमण कर राज्यवर्धन के बहनोई गृहवर्मा की हत्या कर दी थी। देवगुप्त मालवा के राजा महासेन गुप्त का चचेरा भाई था। राज्यवर्धन ने देवगुप्त पर आक्रमण कर उसे पराजित कर दिया था। इस बात का पता मधुवन तथा बंसखेड़ा के लेखों से चलता है। राज्यवर्धन ने देवगुप्त को मार डाला था। देवगुप्त के मित्र गौड़ नरेश शशांक ने धोखा देकर राज्यवर्धन को मार डाला था। इस बात का विवरण बंसखेड़ा अभिलेख में इस प्रकार किया गया है। दुष्ट घोड़े के समान देवगुप्त तथा अन्य राजाओं को जो चाबुक के प्रहार से अपना मुँह फेर देने के लिए बाध्य किए गए थे, एक साथ जीतकर अपने शत्रुओं को जड़ से उखाड़ कर संसार पर विजय प्राप्त कर प्रजा को संतुष्ट कर राज्यवर्धन ने शत्रु के भवन में सत्य के अनुरोध से अपने प्राण त्याग दिए। चीनी यात्री वेनसांग ने भी इस विवरण का समर्थन करते हुए लिखा है कि परवर्ती शासक कौन? राज्यवर्धन। राजा बनने के तत्काल बाद पूर्वी भारत में स्थित कर्ण सुवर्ण कर्ण सुवर्ण मतलब बंगाल के बौद्ध द्रोही दुष्ट शशांक द्वारा धोखा देकर मार डाला गया। हर्षचरित के अनुसार कुंतल नामक अश्वारोही अश्वारोही ने हर्ष को थानेश्वर की राज्यसभा में आकर कहा कि राज्यवर्धन ने मालव सेना को खेल ही खेल में जीत लिया था, किंतु गौड़ नरेश के दिखावटी शिष्टाचार का विश्वास करके वह अकेला शस्त्रहीन दशा में अपने ही भवन में मार डाला गया। हर्षचरित के टीकाकार ने शंकर ने बताया है कि शशांक ने राज्यवर्धन के साथ अपनी पुत्री के विवाह का प्रस्ताव रखा। वह उसके प्रलोभन में आ गया तथा वार्ता के लिए अपनी सुरक्षा का ख्याल किए बिना शशांक के महल में जा पहुंचा, जहां पर भोजन के अवसर पर गौड़ नरेश ने उसकी हत्या कर दी। राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद 606 ईस्वी में हर्षवर्धन 16 वर्ष की आयु में थानेश्वर की गद्दी पे बैठा। अब आता आपका हर्षवर्धन। तो गुप्त साम्राज्य के विघटन के बाद उत्तर भारत में जिस राजनीतिक विकेंद्रीकरण के युग का आरंभ हुआ, हर्षवर्धन के राज्यारोहण के साथ ही उसकी समाप्ति भी हो गई थी। वर्धन वंश या पुष्यभूति वंश के सबसे प्रतापी सम्राट हर्षवर्धन ने अपनी उपाधियों के द्वारा उत्तर भारत के विशाल भूभाग पर अधिकार स्थापित कर लिया। हर्षवर्धन प्राचीन भारत के प्रमुख सम्राट अशोक और समुद्रगुप्त के समान ही एक विस्तारवादी तथा प्रतिभाशाली शासक था, जिसने इतिहास में अपने यश की पताका फहराई थी। हर्षवर्धन का जन्म पाँच सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। हर्ष के प्रभाकर वर्धन का हर्ष प्रभाकरवर्धन का पुत्र था। इसकी माता का नाम यशोमती था। हर्ष के दरबारी कवि बाण भट्ट ने अपने ग्रंथ हर्षचरित के चौथे उच्छ्वास में हर्ष के बचपन की घटनाओं का वर्णन किया है। बाण के अनुसार यशोमती के गर्भ तथा हृदय में एक साथ ही हर्ष का उदय उसी प्रकार हुआ जिस प्रकार देवी के गर्भ में चक्र पानी का। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष द्वादशी को हर्ष का जन्म होता है। राज ज्योतिष तारक के अनुसार ऐसा शुभ योग चक्रवर्ती सम्राट के जन्म के अवसर पर होता है। हर्ष का बचपन उसके ममेरे भाई भंडी तथा मालवराज महासेन गुप्त के दो पुत्रों कुमार गुप्त और माधव गुप्त के साथ व्यतीत हुआ। उसे राजकुमारों के अनुरूप शिक्षा दीक्षा दी गई। वह विविध शस्त्रों को चलाने में कुशल हो गया था। बाणभट्ट की दूसरी कृति कादम्बरी है, जिसमें उस समय के विद्यार्थियों को व्याकरण, न्याय, रामायण, महाभारत, राजनीति, पुराण आदि की शिक्षा दी जाती थी, जो हर्ष को भी दी गई थी। राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद 606 ईस्वी में थानेश्वर के सिंहासन पर हर्ष को बिठाया गया। उस समय हर्ष का सेनापति सिंहनाद था। जब हर्ष का राज्यारोहण हुआ उस समय उसके सामने कई समस्याएं थीं जिनका निवारण उसको करना था और जिनका विवरण इस प्रकार से है। गौड़ नरेश शशांक को मारकर अपने भाई राज्यवर्धन की मृत्यु का बदला लेना और अपनी बहन राज्यश्री को कन्नौज के कारागार से मुक्त कराना, उन सभी राजाओं एवं सामंतों को दंड देना जिन्होंने समय का लाभ उठाते हुए अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी थी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हर्ष ने अल्पायु में ही थानेश्वर के शासन की बागडोर संभाली तथा अपने शत्रुओं को भी मुंह तोड़ जवाब दिया। वहीं उत्तर भारत के विशाल भूभाग को अपने साम्राज्य के अंतर्गत संगठित कर लिया था। तो देखिए, इस वीडियो में हमने वर्धन वंश की जो राजनीतिक स्थिति थी उसके बारे में जानकारी प्राप्त की और इस वीडियो से एक आधा क्वेश्चन पक्का आता है तो आपको वीडियो अच्छे से देखना चाहिए। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।